Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो दोस्तों, जैसा आपको विदित है, वर्तमान समय में भारत का सबसे लंबा सिंगल लेन मोटर झूला पुल जो है वो डोबरा-चांठी पुल है। तो डोबरा-चांठी पुल से उत्तराखंड के आगामी एग्जाम्स में क्वेश्चन बनने की पूर्ण संभावना है, इसलिए टॉपिक आपके लिए लेकर आया हूँ। इस टॉपिक में हम देखेंगे महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन अबाउट डोबरा-चांठी ब्रिज और इसके साथ साथ हम देखेंगे क्या एडवांटेज इस ब्रिज के हैं और अन्य महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी तथ्यों को। तो चलिए शुरू करेंगे टॉपिक को। बहुत ही छोटा टॉपिक है लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो एक एक जो यहाँ पे की पॉइंट बताए जाएंगे उनको नोट कीजिएगा। देखेंगे भारत का सबसे लंबा single lane suspension bridge Dobra Chanthi पुल। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले पुल के बारे में बात करते हैं। इस डोबरा-चांठी पुल को बनाने की शुरुआत हुई थी 2006 में। इसको पहले याद रख लें, 2006 में इसकी शुरुआत हुई थी और 2020 में फाइनली ये पुल बनकर तैयार हुआ। और 8 नवंबर, ये महत्वपूर्ण तिथि है, इसको नोट कर लें, 8 नवंबर 2020 को इसको स्थानीय लोगों के लिए खोला गया। यानी कि पुल की आधिकारिक शुरुआत कब से हुई? 8 नवंबर 2020 से, ठीक है। 2006 में शुरू हुआ। जैसा कि आप देख सकते हैं पूरे 14 वर्ष लग गए इस पुल को बनने में। रीज़न बस एक ही है, कई बार पुल के डिज़ाइन में कमी आई और कई बार बजट में कमी आई। उत्तराखंड के संदर्भ में हमेशा देखने को आता है कि विनिर्माण जो कार्य होते हैं उनमें बजट की कमी एक मुख्य कारण रहता है डिले होने का। तो यही कारण यहाँ पर रहा हमारा डोबरा-चांठी पुल में भी, ठीक है। अब बात करते हैं भारत का सबसे लंबा सिंगल लेन सस्पेंशन ब्रिज है। सस्पेंशन ब्रिज को बहुत आसान और सरल भाषा में समझिए, पहाड़ी भाषा में झूला पुल जिसको बोलते हैं। झूला पुल आपने पहाड़ी क्षेत्रों में बहुत सी नदियों पर देखे होंगे, लेकिन वो झूला पुल क्या होते हैं, हमारे पैदल यात्रा के होते हैं। उसी झूला पुल की तर्ज पर ये झूला पुल होता है जिसको मोटर लेन बोला है। तो सिंगल मोटर लेन यानी कि ये 7 मीटर चौड़ा पुल है, यानी कि एक बार में इससे एक तरफ से एक ही गाड़ी गुजर सकती है, इसलिए इसको सिंगल लेन पुल कहा जाता है, ठीक है। और ये सस्पेंशन ब्रिज इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये झूला पुल है, ध्यान रखेंगे, बस यही है। अब बात करते हैं तो ये भारत का सबसे लंबा सिंगल लेन ब्रिज बन गया, तो इससे पहले कौन सा भारत का सबसे लंबा सिंगल लेन सस्पेंशन ब्रिज था? तो ये हमारा था अरुणाचल प्रदेश में, जिसका नाम था वियोरुंग ब्रिज, ठीक है, जिसकी लेंथ थी 300 मीटर की, 300 मीटर इसकी टोटल लेंथ थी, अरुणाचल प्रदेश में था। लेकिन जिस दिन डोबरा-चांठी का उद्घाटन हुआ तो फिर भारत का वर्तमान समय में सबसे लंबा जो झूला पुल है, ठीक है, आ, सिंगल लेन मोटर का, वो हमारा डोबरा-चांठी है। इसकी टोटल लेंथ है 440 मीटर, ठीक है। लेंथ पर अभी जाएंगे हम, उससे पहले हम जानते हैं किन दो स्थलों को जोड़ता है। तो देखिए दोस्तों, टिहरी तहसील में हमारा गांव है डोबरा और प्रतापनगर तहसील में हमारा गांव है चांठी। तो डोबरा गांव को चांठी से ये पुल जोड़ता है, इसलिए इस पुल को नाम दिया गया है डोबरा-चांठी पुल, ठीक है। अगर क्वेश्चन बनेगा कि ये दो किन दो प्लेसेस को जोड़ता है या किन दो तहसीलों को जोड़ता है, तो टिहरी तहसील को प्रतापनगर से जोड़ता है, ठीक है। अब इसकी लेंथ की बात करते हैं तो टोटल लेंथ इसकी कितनी है, तो इसकी टोटल लेंथ है, देखिए अगर हम टोटल अप्रोच लेंथ को भी इसमें कंक्लूड कर दें, इंक्लूड कर दें, तो फिर इसकी लेंथ हो जाती है 725 मीटर।
अगर टोटल हमारी अप्रोच लेंथ को भी इसमें इंक्लूड करते तो लेंथ हो जाती है इसकी 725 मीटर, यानी कि 440 मीटर का पुल है हवा में, 260 मीटर इसकी अप्रोच लेंथ है डोबरा की साइड और 25 मीटर की अप्रोच लेंथ है चांठी की साइड। लेकिन किसी भी पुल की वास्तविक लंबाई वही लंबाई होती है जो कि हवा में होती है, यानी कि हवा में ये पुल है 440 मीटर, इसलिए डोबरा-चांठी पुल की जो हम बोल सकते हैं लंबाई है वो कितनी है, 440 मीटर। एग्जाम में ये क्वेश्चन बनने की पूरी संभावना है आगामी परीक्षाओं में। जो टिहरी में डोबरा-चांठी पुल बना अभी, उससे बहुत से क्वेश्चन निकल के आ सकते हैं एग्जाम में, तो आपको एक एक पॉइंट याद रखना है, ठीक है। अब इसके बाद बात करते हैं इसकी चौड़ाई कितनी है, तो चौड़ाई इसकी 7 मीटर के आसपास है। समुद्र तल से ये कितनी ऊंचाई पर स्थित है, तो समुद्र तल से इसकी ऊंचाई है पुल की 850 मीटर, ठीक है, किस कितनी, 850 मीटर। अब यहाँ पर किस नदी पर ये बना है, तो ये बहुत कॉन्ट्रोवर्शियल क्वेश्चन हो जाएगा, क्योंकि एक तरफ से हमारी भिलंगना आ रही है, एक तरफ से भागीरथी आ रही है और एक तरफ से भिलंगना आ रही है, ठीक है। ये टिहरी डैम का पूरा पानी का क्षेत्र है, वाटर क्षेत्र है पूरा, मतलब जितना भी हमारा टिहरी डैम का जो बांध है, जिसको सुमन सागर भी बोलते हैं हम वर्तमान में, तो सुमन सागर के ही ऊपर ये डोबरा-चांठी पुल बना हुआ है। तो अब हम किस नदी पे है ये तो यहाँ पर डिफाइन नहीं कर सकते। अब क्वेश्चन बनेगा तो भागीरथी भिलंगना इसका आंसर होना चाहिए। वैसे ये टिहरी लेक के ऊपर ही है, ठीक है, डोबरा-चांठी पुल। अब देखिए इस पुल का बेनिफिट क्या है। पुल तो बन गया और उद्घाटन हुआ 8 नवंबर 2020। अब हाँ, इसकी बात करते हैं बजट कितना आया इसमें, तो इस पुल का टोटल बजट था 315 करोड़ रुपए। फाइनल बजट इसका हम बोल सकते हैं कितना था, 300, लगभग 315 करोड़ रुपए, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अब बात करते हैं देखिए इस पुल का बेनिफिट क्या है, क्या बेनिफिट है इस पुल का। तो इस पुल का सबसे बड़ा बेनिफिट मिला है प्रताप नगर के लोगों को, क्योंकि प्रताप नगर के लोगों को जब भी जिला मुख्यालय किसी काम से आना पड़ता था तो उन्हें 80 किलोमीटर का एक्स्ट्रा फासला लेना पड़ता था, क्योंकि बीच में तो पुल था ही नहीं। पहले यहाँ पे पुल हुआ करता होगा, लेकिन जैसे ही टिहरी क्षेत्र में ये टिहरी डैम शुरू हुआ, जल क्षेत्र में आ गया, तो जल भराव के कारण ये प्लेस डूब गया होगा। तो इस वजह से क्या करना पड़ता था, जो चांठी या प्रतापनगर के आसपास के लोग हैं जितने भी, चांठी तो यहाँ पे पुल को ज्वाइंट कर रहा है, प्रतापनगर के जितने भी जनता है, स्थानीय जनता, उसको टिहरी मुख्यालय आने के लिए, जिला मुख्यालय आने के लिए 80 किलोमीटर का एक्स्ट्रा सफ़र करना पड़ता था, जिसमें एक्स्ट्रा 3-4 घंटे वेस्ट हो जाते थे। तो सबसे पहले यहाँ पे प्रतापनगर के लोगों का समय बचेगा, ठीक है, डायरेक्टली, क्योंकि टिहरी से जोड़ा जा रहा है इस पुल के द्वारा प्रतापनगर के लोगों को। पहला तो ये बेनिफिट हो गया। दूसरा बेनिफिट, आज आपको पता है जो टिहरी हमारी लेक है, टिहरी झील है, इसको टूरिस्ट डेस्टिनेशन के रूप में भी डेवलप किया जा रहा है। उत्तराखंड राज्य में 13 डेस्टिनेशन वाली एक योजना चल रही है, 13 डिस्ट्रिक्ट 13 डेस्टिनेशन, जिसमें हर जिले के एक स्पॉट को लेकर सरकार पर्यटन को ज़्यादा बढ़ावा देने के लिए विकसित करने का काम कर रही है। उसी में एक हमारा आता है टिहरी लेक भी, ठीक है। तो यहाँ पर वाटर स्पोर्ट्स की एक्टिविटी होती है और अन्य महत्वपूर्ण यहाँ पे दर्शनीय स्थल हैं, इस वजह से लोगों का आवागमन काफ़ी ज़्यादा होगा और इस पुल की वजह से अब ज़्यादा ही होगा, क्योंकि इस पुल में बहुत सी रंग बिरंगी हमारी लाइटें भी लगाई गई हैं। लगभग 5 करोड़ रुपए के बजट से यहाँ पर बहुत सी लाइटों को भी लगाई गई। जैसे हम देखते हैं वेस्टर्न कंट्रीज़ के पुल होते हैं ना, सस्पेंशन ब्रिज होते हैं, कितने अच्छे खूबसूरत लगते हैं हॉलीवुड मूवीज़ में, तो उसी प्रकार से लाइट यहाँ पे भी लगाई गई है जो कि रात में बहुत ही खूबसूरत दिखता है।
इसके अलावा देखिए इस पुल को बनाने का मेन पर्पज़ ये था, क्यों इतना पुल बनाया गया, तीन सौ पंद्रह रुपये क्यों खर्च खर्च की गई इसमें। इसमें हमारा परमानेंट ब्रिज भी तो बन सकता था ना, लेकिन परमानेंट ब्रिज इसलिए नहीं बनाया गया दोस्तों क्योंकि हमारा जो टिहरी क्षेत्र है या उत्तराखंड का जो हमारे मध्य हिमालयी क्षेत्र आता है, ये हमारा भूकंप दृष्टि से अति संवेदनशील होता है। इसीलिए जो हमारे टिहरी का डैम है वो काफर बांध है। काफर का मतलब होता है मिट्टी और पर्वत के द्वारा निर्मित बांध। इसको हमने कंक्रीट बांध क्यों नहीं बनाया? क्यों? क्योंकि अगर कभी छोटा या बड़ा भूकंप आ गया तो कंक्रीट बांध में हमारे क्रैक्स आ सकते हैं और बांध टूट सकता है। लेकिन काफर बांध में ये होता है, काफर बांध का मतलब है मिट्टी और पत्थर के द्वारा निर्मित बांध, मिट्टी पत्थर का एक आर्टिफिशियल पहाड़ खड़ा करना। अगर भूकंप भी आएगा ना छोटा मोटा या थोड़ा मध्यम टाइप का, तो हमारा जो पहाड़ है वो खुद को एडजस्ट कर लेगा। मिट्टी पत्थर पूरा भरा है हमने क्षेत्र में, तो क्या होगा, खुद को एडजस्ट कर लेगा। इसी कारण यहाँ पर भौगोलिक संवेदनशीलता को देखते हुए जो हमारा डोबरा-चांठी पुल है इसको यहाँ पर सस्पेंशन ब्रिज बनाया गया, ताकि देखिए एल्यूमिनियम के फ्रेम वगैरह से बनते हैं ये और बहुत हल्की धातु होती है और नीचे से भूकंप भी आएगा तो ज़्यादा हिलने पर इफेक्ट नहीं होगा, एकदम पुल टूटेगा नहीं कभी, ठीक है। जो हमारे वैज्ञानिक है उन्होंने बताया कि इसके अनुमानित उम्र सौ साल की है, तो आप देखते हैं कितने टाइम तक हमको ये पुल देखने को मिलेगा। इसके अलावा भी देखिए हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण इसकी यूजेज हैं। सबसे मैं, जो मैं बोल सकता हूँ मेन उपयोग या सबसे बड़ा जो एडवांटेज होगा वो हमारे टूरिज्म सेक्टर में होने वाला है। साथ ही स्थानीय लोगों को जो सुविधा मिली है वो भी अपने आप में उल्लेखनीय है, ठीक है। तो ये हमारा टोटल डोबरा-चांठी पुल बनाने का जो पर्पस था, क्या था, एडवांटेज थे क्या थे, कितना इसमें बजट आया, क्या इसकी टोटल मेजरमेंट है, ये आपने देख लिया दोस्तों, ठीक है। तो सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन मेरे हिसाब से यहाँ से निकल के जो आएंगे, दो तीन क्वेश्चन आएंगे। सबसे पहला तो ये आएगा कि ये पुल किन दो तहसीलों को जोड़ता है, किन दो क्षेत्रों को जोड़ता है, तो टिहरी और प्रतापनगर को जोड़ता है। दूसरा इससे क्वेश्चन बन के आएगा कि इस पुल का उद्घाटन कब हुआ, तो आठ नवंबर दो हज़ार बीस को इसका उद्घाटन किया प्रदेश के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी ने। और इसके बाद बजट पूछ लेगा तो लगभग तीन सौ पंद्रह करोड़ का इस पर बजट आया। और साथ ही ये पूछा जा सकता है कि इसकी टोटल लेंथ कितनी है, तो टोटल लेंथ चार सौ चालीस मीटर। बस यही क्वेश्चन है जो यहाँ से बनेंगे आगामी परीक्षाओं में। तो इतने फैक्ट आप अच्छे से इसको याद रख लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा देखिए हमारी इस पर एक बुक भी आई है जो कि मैंने कम्युनिटी बॉक्स में आपसे पूछा भी था कि जो डोबरा-चांठी पुल बनाया उस पर एक हमारी किताब भी लिखी है शीशपाल गुसाई जी ने। किसने? शीशपाल गुसाई जी ने, ठीक है। आप किताब का नाम क्या है, तो किताब का नाम है भारत के सबसे लंबे सस्पेंशन ब्रिज डोबरा-चांठी की गाथा, ठीक है। शीशपाल गुसाई जी की ये पुस्तक है, याद कर लीजिएगा, क्या पता पुस्तक भी पूछ ले। मैंने जैसा कि आपको बोला इस पुल से जुड़े हुए जितने भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनमें से कोई भी तथ्य पूछा जा सकता है। तो भारत के सबसे बड़े सस्पेंशन पुल डोबरा-चांठी की गाथा पुस्तक के लेखक हैं शीशपाल गुसाई, ठीक है। तो मित्रों ये था हमारा टोटल जितने भी महत्वपूर्ण तथ्य थे भारत के सबसे लंबे single lane suspension bridge Dobra Chanthi पुल के बारे में। जल्दी मिलेंगे किसी अन्य टॉपिक के साथ आपको, ऐसे ही महत्वपूर्ण किसी करंट टॉपिक के साथ। तब तक आप लोग अच्छे से अपनी स्टडी करें। साथ ही मैं आपको बोलना चाहूँगा हमारी official application Devbhoomi career point को गूगल प्ले स्टोर से ज़रूर डाउनलोड कर लें, क्योंकि उसमें आपको मिलते हैं परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण कंटेंट है वहाँ पर।
अगर अभी तक नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है एप्लीकेशन का, आप लिंक से भी डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही चैनल पर बने रहिए, चैनल पे आपका बहुत ज़्यादा कंटेंट है जो कि UK triple S C and UK P S C परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। So guys thank you for watching. अपना ध्यान रखें, अच्छे से अपनी स्टडी करें। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में। टिल then, जय उत्तराखंड, जय हिंद।